दोस्ते दोस्तों नया सदन तो बन गया चका चोन से भरपूर लेकिन पुराने सदन का क्या हुआ? क्या पुरानी संसद को तोड़ दिया जाएगा? नय संसद की आखिर जरूरत क्यों पड़ी? नय और पुराने संसद में अंतर क्या है? बनाने में कितना खर्च आया? और इसे बनाया किसने? कभी सोचा आपने? ऐसे कई सवालों के जवाब यहां मिलेंगे. चलिए, नय सदन के साथ साथ आज याद करते हैं उस पुराने सदन को जो कई बड़ी घटनाओं की दवाब नहीं. पहले बात करते हैं इस सवाल की जो उठाय जा रहा है कि क्या पुराने संसद को तोड़ दिया जाएगा? देखिए इसके कई विकल्प हैं. किंद्री आवास एवंग शहरी विकास मंतरी हरदीप सिंगपुरी ने रायसभा में एक वक्त में कहा था कि जब संसद की नई इमारत बनकर तयार हो जाएगी तो पुरानी इमारत की मरमत करनी होगी और वैकल्पिक तोर पर इसका इस्तेम संपत्ती है. संसद से जुड़े कारक्रमों के आयोजन के लिए इस इमारत का इस्तेमाल किया जाएगा. पुराने संसद भौन को बिटिश वास्तुकार सर एडविन लुटियंस और हर्बर बेकर ने काउंसिल हाउस के रुप में इसे डिजाइन किया था, इसे हम सब में किन सरकार का कहना है कि मौझूदा संसद भौन में संसदों के बैठने के लिए परयाप्त जगयर नहीं थी. मौझूदा वक्त में लोकसभा सीटों की संख्या 545 हम सब जानते हैं, पुरानी लोकसभा में अधित्तम 552 वर्ती बैठ सकते हैं. नए लोकसभा भौन में 888 सीट की ख्षमता है और इसे मोर की थीम पर बनाया गया है. पुरानी राजसभा भौन में 2500 सबस्यों के बैठनी की जग है, वहीं नए राजसभा हौल की ख्षमता को बढ़ा कर 384 किया गया है. नई राजसभा तमल के थीम पर बनी है. नए संसद भौन की संयुक्त बैठक की बात की थी. सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत नए संसद भौन का निर्माड किया गया है. इस प्रोजेक्ट का खाता गुजरात इस्तितिक आर्किटेक्ट्चर फर्म ने त्यार किया. नए संद भौन का निर्माड जो है एक देशी कंपनी ने किया, देश के जाने माने टाटा ग्रुप की कम्पनी टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड ये बाते हैं जो कही न कहीं सोचनी को मजूर करती है दरसल सेंट्रा विस्टा राजपत के करीब दोनों तरफ के इलाके को कहते हैं, जिसमें राश्चपती भौन से इंडिया गेट के करीब प्रिंसेस पार्क का इलाका भी शामिल है संट्रल विस्टा के तहट राश्च्पती भवन संसद नौर्थ ब्लॉक साउथ ब्लॉक उपराश्च्पती का घर भी आता है पुराने संसद में सामने बड़ा स्पेस है और पूरी इमारत बोलाकार है जबकि नई इमारत त्रिभुजाकार है सुरक्षा के लिहास से बात करें तो करीब सौ साल पहले जब संसद भौन का निर्मार हुआ था उस वक्त दिल्ली जो है वुकंपी अक्षित्र टू में थी लेकिन अब ये चार में पहुच गई है बदलते वक्त के साथ संसद भौन में सीलन जैसी दिकते भी पैदा हुई है और आग लगने का खत्रा बड़ा है नमस्कार